केंद्र सरकार पर सोनिया गांधी का निशाना राजगाट से बोली हैं सोनिया गांधी रोजगार खत्म हुए उद्योग बंद हुए देश में युवा बेरोजगारी जहेल रहे है साम, दाम, दंड, भेद का पूरा खेल जो है वो खेला जा रहा है तो सोनिया गांधी ने केंद्र सरकार सीधे तोर पर निश्याना साधा है साम दाम दंड भेत का खेल जो है वो खेला जा रहा है युवा जो है उनके पास रोजगार नहीं है तमाम मुद्दे उठाए हैं सोनिया गांधी ने गाओं ही नहीं, शेहरों में भी लोग जो हैं सुरक्षित नहीं हैं, खुद को भाग्य विधाता समझते हैं कुछ लोग, पांस साल में जो हुआ उसे बापु की आत्मा दुखी है, आज गांधी जी के सिधान हत्रे में हैं, गांधी के बहाने सोनिया गांधी ने मोधी सरकार पर हमला बोला है, खुद को ताकतवर समझने वाले गांधी को क्या समझेंगे, तो अब गांधी जीनती के मोके पर सोनिया गांधी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है, खुद को जो ताकतवर समझते हैं वो गांधी को क्या समझेंगे, हमारे सहयोगी, वरिष्ट सहयो गांधी के सिध्धान्तों को लेकर जिस तरह से बात कहीं कि आज गांधी के सिध्धान्त खत्रे में हैं जो खुद को ताकतवर समझते हैं वो गांधी को क्या समझेंगे क्या लगता है कि मौका था शायद इसलिए निश्वान असाद लिया गांधी मेरे हैं तो यह परचस्प के लड़ाई है यह अपनी अपनी घंधी मेरे गांधी तेरी की लड़ाई में यह ये मुकावला है दुस्तत होता जा रहा है और आपने देखा कि गांधी जैसी गांधी इस मारक के ठीका राजिखाट के सामने दुनिया गांधी ने आरोपों की पहुचार लगाई है परंपरागत इस तरह की आरोप नहीं रखाया करते और आज के दिन कंसे कर सामती और कि गांधी की बात करना बहुत आशान है लेकिन सिधान सों में बहुत मुष्किल है साफ है लेकिन नहीं पे और दुसी सब आज बीज़ेपी अधर्च अमीज साथा का वी कारिक्रम था उसमें मैंने देखा कि औरोवे कि किसी पार्टी का नाम जबूश किसी ने लिगिया त बिल्कुल बीजेपी की प्रदेश की इसका इंतजार हम भी करेंगे बहुत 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 शुक्रिया कमलेश हमारे साथ है जुडने के लिगिया हमारे वरिष्च सहयोगी जो बता रहे था कि मौका था तो कॉंग्रस ने यहां पर कटाक्ष किया है अब देखना है कि बीजेपी क्या रियाक्शन देती है